दुनिया भर में सिस्टम को बाधित करने वाली कंप्यूटर अपडेट गड़बड़ी के बारे में हम क्या जानते हैं। शुक्रवार को एक तकनीकी गड़बड़ी ने दुनिया भर में एयरलाइनों, बैंकों, अस्पतालों और आपातकालीन सेवाओं के कर्मचारियों को खतरनाक blue screen of death को घूरते हुए छोड़ दिया, क्योंकि उनके कंप्यूटर निष्क्रिय हो गए थे, जिसे ऐतिहासिक आउटेज के रूप में वर्णित किया जा रहा है। इंटरनेट सुरक्षा विश्लेषक ट्रॉय हंट ने एक्स के माध्यम से कहा, यह मूल रूप से वही है जिसके बारे में हम सभी Y2K के साथ चिंतित थे, सिवाय इसके कि यह वास्तव में इस बार हुआ है। महाद्वीप से महाद्वीप तक microsoft उपयोगकर्ताओं ने अचानक ऑफलाइन होने की सूचना दी और अपराधी साइबर सुरक्षा कंपनी crowdstrike को पाया गया, जिसने कहा कि उसके नियमित सॉफ्टवेयर अपडेट में से एक में खराबी थी। कंपनी ने एक बयान में कहा, crowdstrike विंडोज होस्ट के लिए एक एकल सामग्री अपडेट में पाए गए दोष से प्रभावित ग्राहकों के साथ सक्रिय रूप से काम कर रहा है। crowdstrike ने कहा कि मैक और लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का उपयोग करने वाले ग्राहक प्रभावित नहीं हुए। जब दोषपूर्ण अपडेट ने कंप्यूटर सिस्टम को क्रैश कर दिया तो हवाई अड्डे के कई यात्री फंस गए, अस्पताल की नियुक्तियों में देरी हुई और लाइव समाचार प्रसारण को छोटा कर दिया गया। यह बहुत बड़ा, दूरगामी और अचानक होने वाला है। कुछ कंप्यूटर समस्याएं एक के बाद एक आती हैं, जिससे विफलताओं की लहरें उठती हैं। लेकिन इस मामले में यह दोष दुनिया भर में microsoft सिस्टम में लगभग तुरंत ही फैल गया। कंपनी का कहना है कि उसके विंडोज 365 क्लाउड पीसी, ऐप और सेवाएं प्रभावित हुईं। स्टेट काउंटर वेबसाइट के अनुसार microsoft दुनिया भर में 72% से अधिक बाजार हिस्सेदारी के साथ प्रमुख डेस्कटॉप ऑपरेटिंग सिस्टम बना हुआ है। crowdstrike समस्या सीधे उन सभी मशीनों को प्रभावित नहीं करती है। इसका सुरक्षा सॉफ्टवेयर मुख्य रूप से व्यवसायों और बड़े संगठनों द्वारा उपयोग किया जाता है। कंपनी का कहना है कि उसके ग्राहकों में 43 अमेरिकी राज्य और फॉर्च्यून 500 में लगभग 300 कंपनियां शामिल हैं। डाउनडिटेक्टर के अनुसार शुक्रवार को सैकड़ों हजारों microsoft outage की रिपोर्ट की गई। यह वेबसाइट उपयोगकर्ताओं की रिपोर्ट के आधार पर आउटेज को ट्रैक करती है। डाउनडिटेक्टर के मालिक ऊकला के वरिष्ठ संचार प्रबंधक मिशेल बैड्रियन ने NPR को बताया कि 16 घंटों में 3,11,000 वैश्विक आउटेज रिपोर्ट आई। उन्होंने कहा कि इस आंकड़े में से 58,000 रिपोर्ट U से 26,000 U से और 20,000 भारत से थीं।
जर्मनी, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया से भी बड़ी संख्या में रिपोर्ट आई। इस बात के संकेत हैं कि राहत मिलने वाली है। बैड्रियन ने कहा कि शुक्रवार दोपहर ET तक हम microsoft सेवाओं और कुल मिलाकर सभी सेवाओं के लिए रिपोर्ट वॉल्यूम में गिरावट देख रहे हैं। जबकि सर्वर से संबंधित आउटेज आम हैं, crowdstrike व्यवधान का पैमाना कई तकनीकी पर्यवेक्षकों के लिए आश्चर्यजनक था। लुइसविले स्थित तकनीकी कार्यकारी एडम रॉबिन्सन ने एक्स पर कहा, यह IT outage इस बात की एक स्पष्ट याद दिलाता है कि हम तकनीक पर कितने निर्भर हैं और पर्दे के पीछे कई अन्य चीजें होती हैं जिनके बारे में हम में से अधिकांश लोग अनजान हैं। आधुनिक समाज और हमारे द्वारा भोगी जाने वाली कई सुविधाएं एक नाजुक चीज हैं। फ्लाइटअवेयर ट्रैकिंग साइट के अनुसार शुक्रवार दोपहर ET तक अमेरिका से आने या उतरने वाली 2000 से अधिक उड़ानें रद्द कर दी गईं और इस संख्या से दोगुनी से अधिक उड़ानें विलंबित हुईं। डेल्टा एयरलाइंस, यूनाइटेड एयरलाइंस और अमेरिकन एयरलाइंस ने घोषणा की कि वे अपनी कुछ या सभी निर्धारित उड़ानों को फिर से शुरू कर रहे हैं, क्योंकि समस्या के कारण उन्हें शुरू में ग्राउंडेड होना पड़ा था। एयरलाइंस ने यह भी कहा कि वे प्रभावित ग्राहकों को छूट जारी कर रहे हैं। एम्स्टर्डम का शिफोल हवाई अड्डा, जो लंबी दूरी की उड़ानों के लिए एक प्रमुख केंद्र है, ने कहा कि वैश्विक प्रणाली विफलता ने वर्ष के सबसे व्यस्त दिनों में से एक पर आने और जाने वाली उड़ानों को प्रभावित किया। ज्यूरिख हवाई अड्डे पर लैंडिंग को निलंबित कर दिया गया और हंगरी में उड़ानें बाधित हुईं। स्पेनिश हवाई अड्डे के संचालक एना ने सभी स्पेनिश हवाई अड्डों पर एक कंप्यूटर सिस्टम घटना की सूचना दी, जिसके बारे में उसने कहा कि इससे देरी हो सकती है। यू की राष्ट्रीय स्वास्थ्य सेवा व्यापक रूप से प्रभावित हुई है। NHS ने शुक्रवार को कहा कि डॉक्टरों की नियुक्तियां और रोगी रिकॉर्ड प्रभावित हुए हैं, लेकिन आपातकालीन सेवाओं पर कोई ज्ञात प्रभाव नहीं पड़ा है। BBC ने बताया कि उत्तरी आयरलैंड में 2/3 डॉक्टरों की प्रैक्टिस प्रभावित हुई है। डॉक्टर मरीजों के रिकॉर्ड तक नहीं पहुंच पा रहे हैं, प्रिस्क्रिप्शन नहीं बना पा रहे हैं या प्रयोगशाला परीक्षणों के नतीजे नहीं देख पा रहे हैं। जर्मनी में कुछ अस्पतालों ने गैर आपातकालीन ऑपरेशन रद्द कर दिए हैं। दुनिया भर के ब्रॉडकास्टर भी प्रभावित हुए हैं।
फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया में लाइव टेलीविजन प्रसारण ऑफलाइन हो गए हैं। प्रायोजक संदेश यू का एक प्रमुख न्यूज़ चैनल स्काई न्यूज़ शुक्रवार सुबह कुछ समय के लिए बंद हो गया था। बाद में यह वापस आ गया, लेकिन इसके चेयरमैन डेविड रोड्स ने शुक्रवार दोपहर को कहा कि पूरी क्षमता के साथ नहीं। ऑस्ट्रेलिया की ABC news website पर एक पोस्ट में कहा गया कि ब्रॉडकास्टर बड़े नेटवर्क आउटेज का अनुभव कर रहा था। लंदन स्टॉक एक्सचेंज की न्यूज़ सर्विस ने काम करना बंद कर दिया। बाल्टिक में शिपिंग भी प्रभावित हुई। पोलैंड में ग्दान्स्क के कंटेनर हब में बड़ी रुकावटें आईं। crowdstrike का कहना है कि समस्या साइबर हमला नहीं थी, बल्कि एक सॉफ्टवेयर गड़बड़ी थी। कंपनी ने कहा कि समस्या की पहचान करने के बाद उसने समस्याग्रस्त चैनल फाइल को वापस ले लिया जो ग्राहकों के सिस्टम को प्रभावित कर रही थी। उस कदम के कारण अगर crowdstrike के फाल्कन सेंसर वाला विंडोज सिस्टम शुक्रवार को 1:27 बजे ET के बाद ऑनलाइन लाया जाता है, तो कंपनी ने कहा यह प्रभावित नहीं होगा। इसने एक वर्कअराउंड भी प्रकाशित किया जिसमें रिकवरी एनवायरनमेंट में विंडोज मशीन को बूट करना, crowdstrike डायरेक्टरी में एक फाइल को हटाना और फिर से शुरू करना शामिल है। यह ऑस्टिन, टेक्सास में स्थित एक अमेरिकी साइबर सुरक्षा फर्म है। कंपनी 2019 में सार्वजनिक हुई और वर्तमान में SP 500 index में है। जुलाई की शुरुआत तक crowdstrike के शेयर में महीनों से बढ़त जारी थी, लेकिन शुक्रवार को शुरुआती कारोबार में शेयर की कीमतों में भारी गिरावट आई। वेडबुश के विश्लेषक डैन इवेस ने कहा, यह स्पष्ट रूप से crowdstrike के लिए एक बड़ी खामी है। crowdstrike ने 2016 में सुर्खियां बटोरी जब कंपनी को डेमोक्रेटिक नेशनल कमेटी ने अपने डेटा सिस्टम के उल्लंघन की जांच करने के लिए नियुक्त किया था। crowdstrike ने निर्धारित किया कि हैक विदेशी हस्तक्षेप का मामला था, रूसी समर्थित हैकिंग समूहों का काम। कंपनी का मार्की उत्पाद इसका फाल्कन साइबर सुरक्षा सॉफ्टवेयर है और इसने उस सिस्टम में एक सेंसर में बदलाव के कारण वर्तमान समस्या का पता लगाया। यह समझाने में भी मदद करता है कि परिणामी विफलताएं इतनी तेजी से कैसे और क्यों फैल सकती हैं। स्थानीय रूप से संग्रहित होने के बजाय फाल्कन सुरक्षा प्लेटफॉर्म 100% क्लाउड आधारित है।